कुनो नदी के किनारे जिस छेत्र को पूरा देश अलग निगा से देखता है ऐसे भोले वाले सभी प्रकार से कामों की मेहनत में लगाता डूबने वाले मेरे सभी किसान भाईयों बहनों को सबको पड़ाम करता हूँ अभिननन करता हूँ आपका स्वागत करता हूँ अपनी मेहनत से अपनी हिम्मत से अपनी लगन से अपने परिश्रम की पराकाष्टा से पूरे छेत्र में लगातार विकास के मामले में आप लोगों ने कदम से कदम मिला के जो सरकार के साथ चलना प्रारंब किया है और ऐसे विकास के मामलों के आपके सार्थी रहे पूर्व सांसद और हमारे यसस्वी विदान समाध्यक्ष्रिमान नरेन सिंग जी तुमवर और दार अभिनेंदर करो श्रीमान नरेन सिंग जी तोंवर करो एक और सांसत हमारे बीच हमारे पालिटी के भी प्रदेश अध्यक्ष और भूत अच्छे जुजारू नेता स्रीमान विश्णुदत सर्माजी उनका भी वंदने अभिनेंदर है और आपके बीच में आपकी इस छेत्र में विकास करना है तो हमने सब प्रभारी मंत्रियों को अलग-अलग भेजा है वह यहां के बहुत सुयोग्य हमारे प्रभारी मंत्री स्री राकेश सुकला जी का अभिनेंदन करो उनका स्वागत करें इस अउसर पर जिनको मैंने मंत्री तो बनाया है लेकिन जिनने छेत्र की जनता के विकास के लिए एक संकल्प लिया कि मैं और मैं इस बात के लिए जोड़दार तालिवजा सिर्मार राम निवास रावाची के लिए अभी विस्तार से मैं बोलूँआ इनके बारे में जिनने अपने छेत्र की जनता के विकास के लिए अपने मन के संकल्प को यससरी प्रदान मंत्री नरेद मोजी जी के साथ जड़ा है पाल्टी के साथ जड़े मैं इनका स्वागत करता हूँ भी नंदन करता हूँ मंच पर ही विराजमान हमारे पूर्विधायक भोले भंडारी हमने महाकाल की तरजिन को देखा है सीता राम आदिवासी जोरदार तालिव जाओ सीता राम जी के लिए मंच पर विराजमान स्रीमान विजे दुबे जी सुरेन जाड जी स्रीमतिक उड़ी भाई जी स्री ब्रजराज सिंग चोहान जी स्री नरेन बिर्थरे जी तुरसन पाल जी पहलाद भारती जी सीता राम बाथम जी नाम तो बहुत सारे पूरे पूरे मंच को प्रणाम करता हूँ जोरदार तालिव जाके सबका विरंदन कर दो नाम में कोई छूटेगा अच्छा नहीं रहेगा आज थोड़े समय की कमी पड़ी लेकिन हमने कहा है कि हमारे बीच आज का आना तो और आवस्यक था आज वीरपूर के इस छेतर में जब हम आएं तो यहां वीरपूर में आज सबसे बड़ी संयुक्त बन प्रबंदन समीतियों के लोगों के लिए और जब बन प्रबंदन समीतियों का कारिकर्म करने आए तो 55 करोड की लागस से भहुत सारे विकास कारियों की सोगात आपको देने का काम किया है अलग-अलग प्रकार के भहुत सारे कामों का भूमी पूजन, लोकारपन, पतानी क्या क्या है मैं आज इस बात के लिए भी आपको बदाई देना चाहूंगा कि यहां लगबख 7 करोड 79 लाग की लागस से वीरपूर, कुडाय था, असीता में नल जली ओजना का कारिका भूमी पूजन हुआ, लोकारपन हुआ, जोरदार ताली बजाओ इस बात के लिए और युवाओं के लिए 4 करोड 34 लाग की लागस से सासकी काले जोडर जोरदार अविनन्दन करो युवाओं के लिए वे सोगात मिलिए तीन करोड 98 की लाग की लागस से शोपूर, एम हम उच्चतर मादनी की देले, सेसई पुरा में इसका उन्ने इन का काम कियागा, अविनन्दन करो ये नए काम के लिए एक सो इकतिस, एक दसमलो इकतिस करोड की लागस से विजयपूर के अंदर अनू विभागी कारेले का भी आज उधगादन कियागा, जहां हमारे SDM बेठेंगे जोड़दार ताली बजा, SDM के इस नए कारेले के लिए भूमे पूजन 24 करोड की लागस से, विजयपूर में 30 बिस्तरी सामुदाइक स्वास्त के इंदर का, अब 100 बिस्तरी हास्पिटल में उन्नेयन कर रहा है, जोड़दार अविनन्दन करो इस बात के लिए यही मांगा था ना आपने, CSC सेंटर, यहां के लिए भी, चलो कोई बात नहीं, यहां भी दे देंगे पहले, विजयपूर में दिया, जोड़दार अविनन्दन करो, यहां भी दिया जाएगा, आप मांगो तो सही, जो जो मांगो के सब मिलेगा विजयपूर, शियोपूर, 24 गाओं में, पी-एम जन्वन योजना के माध्यम से, 14 करोड से अधिक की लागत के, बहुत देशी, केंदरो का भी आज भूमी पूजन हुआ है, जोड़दार अविननन करो, 14 करोड की लागत जब यहां वन प्रबंदन समीति की बात कर रहे हैं, तो वनों के अंदर, विकास के लिए, हमारी सरकार ने, और अब तो खास कर यह सच्वी प्रदान मंत्री, नरेंद मोदी जी का, विननन करो, शिरिमान नरेंद मोदी जी का, जिनके मन में, ये भाव बनावा है, कि आज व से जानवर नहीं है, लेकिन सारे जानवरों के बीज भी, जो प्रकरती के साथ तालमेल करते हैं, एक दूसरे के साथ, जियों और जिनतों की भावना रखते हैं, ऐसे में जो न्यून तम जरुरत है, बन ग्राम में भी, तो उनकी फसल का अधिकार भी, उनको मिलना चाहिए, बेशने का अधिकार भी, उनको होना चाहिए, चिंता मत करो ये अधिकार भी आपको दिया जा रहा है, सारे के सारे पावर आपको दिये जा रहा है, में पैसा एक्ट के माध्यम से एके गाउं के अंदर विकास के मामले में और आप तो और बादर भाकिषाली आपकी तो चारों उगली कायमे बोलते हैं और सिर आप तो मैं वन के विकास की बात कर रहा हूं मैं भूली गया कि वनमंत्री आपको मिलगा जोरदार ताली बजाओ अपने फारेश्ट मिलिटर के लिए अगर बताओ आप तो मामा का घर और मा परोस ने आ जाए तो आपनी तो डबल चांदी हो जाती है इससे वरिया क्या जगा होगी हमारे अपने वनों के अंदर विकास के मामले में अगर हमारी सरकार ने कुछ अच्छा करने का मिर्णे किया है तो वन तो मत्रदेश में भोत है लेकिन वन का मंत्री एक ही विदान सबा में है उसका नाम है हमारी विजेपुर विधानसवा मुझे इस बात की प्रसनता है जो शोपुर जिले के अंदर और एक नी दो नी तीन नी जो जो विकास के मामले में आपने सपने देखे वैसे तो आप और भाक्य सालीयों हमारी 230 विधानसवा है और 230 विधानसवाओं के लिए भी जिनको विका चाई पक्षका सबको सब्रक्षण चाई और वो सम्रक्षण दिने वाले आप भाकिसालियों आपको हमने अद्धेश भी इसी जिले के पुर्व सांसंची को दिया जोड़ार अभ्जन्दन करो माने नरेल सिंग जी के लिए एक एक बारीक बारीक चीज की पकड़ उनको है एक एक काम क्या बोला आपने पेंटून पुल चंबल के उपर का बना थे का बन गया आपने कहा के वीरपूर में चंबल नदी पर सबलगण अटार घाट से जो ब्रिज था पेंटून अब वो पूरा हो गया पक्का ब्रिज बन गया तो ये खाली का ले जाओगे ये वापस यहीं लगाओ तो भाईया जब हमारे मानि नरेन सिंजी कहे और राम निवास जी मांगे और सीता राम जी की इच्छा हो तो मुझे भी जैजे सिरी राम ही करना पड़ेगा के नहीं करना पड़ेगा जब आपने कहा तो भाईया इसमें अच्छी बात है हमारे अपने ग्राम निवासियों को चंबल पे आने जाने के लिए अगर चंबल नदी पे पेंटून पुल की जरवत है तो नदी गाओं उक से गवगाट और नदी के पाड़ करने के लिए पेंटून पुल भी यही बनाया जाएगा यही लगाया जाएगा हमारे लिए सबसे पहले छेतर की जनता का सुधार के साथ विकास का सपना और सपने के अंदर जो जो कलपना की है वो सारी की सारी चीजे देने की घोशना कर रहा है आपने कहा के बीरपूर नंदिगाओं से पेंटुन पुल तो मांगा है ये इसके लाब क्या है ये राजस्थान की करोली माता और सबाई मादोपूर तक आवा कमन की सुज़दा मिलेगी जोरदार ताली बजाओं आपने भी बहुत अच्छा मुद्धा रखा है तैसील वीरपूर छेत्रत ग्राम पांचों से गौगाड तक चार किलोमेटर की सड़क आपने मांगी जिसकी लगबक छे करोड की छेस्सो लाग की लागत आएगी मैं यही से देने की घोष्ट ना करता हूँ यह सड़क भी आपके लिए बनाई जाएगी तैसील वीरपूर छेत्रा अंत्रकत बड़ा गाउं से वाया वीरपूर तेली पुरा तक दबल सड़क सिंगल से काम नी चलेगा दबल सड़क जोड़दार तालिय बजाओ यह सड़क भी यही से देने की घोष्ट ना करता हूँ लगवग अठारा सो लाग की लागत से बनेगी यह एनेच पानसो बावन का भाग है जो वीरपूर बाइपास प्राप्त होने से प्रस्तावित होने से उक्त भाग को दोहरी लेंड कराएंगे यार्थाद बाइपास के लिए इसका लाब मिलेगा यही है ना कोई बात नहीं जोड़दार तालिय बजाओ यह भी आपको देने की घोष्टना करते है तैसील, वीरपूर, छेतर, अंत्रगत, पोला, हित गाउं मरलने में थड़ा बहुत, उच्चारण का दोस हो तो माफी कर देना लेकिन आप तो आकड़ा पकड़ लेना कितने पैसे मंजूर कर रहा हो आपके काम की बात वोही वाली है गाउं तो आपने मांगा वोही मिलेगा बोलने का तोन थोड़ा उचा नीचा हो सकता देख जी माननी भाई सब बाकी मेरे भाव आप समझ रहो हो आप दोनों हाथ से लिये जाओ, मैं दोनों हाथ से दिये जाओंगा हमारे आपका संबन्धिये से आपने कहा पोला हित से ग्राम सुम्रेरा तीन किलोमेटर की सीसी रोड ये भी छोटी मोटी मांगते हैं यह पांसो लाग की लागत से चलो कोई बात नहीं ये भी देने की यही से घोशना करता हूँ यह आपको बदाई ज़रा हूँ वीरपूर से धोरे मिट्टी मुरम का मार ये बनाने की आपने One गाओं के अंदर की मांग किये तो One के अंदर भी आपके इस शड़क को बनाने की घोशना की जाती है आप फारेश डिपर्टमेंट से इसको बनाना साज की हाइ स्कूल अरो दरी में नवीन भवन की निर्मांट की घोशना करवा रहे हैं ये सिच्छा इवाद की है चलो कोई बात निया हमारे बच्चे बच्ची पढ़ेंगे आगे बढ़ेंगे ये भी बनाने की घोशना करते हैं इसमें भी कोई संकोश नहीं है कजबा वीरपूर में कालेज खोलने की बात कही है मुझे नहीं मालूम के कालेज के लिए हायर सेकेंडरी स्कूल किते हैं 20 किलोमेटर के छेतर में लेकिन कालेज में आएंगे तो बच्चे पढ़ेंगे चलो मैं परिक्षन कराके इसको भी बनाने की घोशना करता हूँ एक पर तैसिल वीरपूर ग्राम हीरापूर पीएम जेएसवाई रोड से गुदारिया मिट्टी मुरम रोड पंचायत ग्रामिन विकास से जोड़दार अब जंदन करो ये भी बनाने की घोशना कर रहा हैं तैसिल वीरपूर ग्राम अर्नोद में रोड से समाधियापुरा दांगी अचा यह मैंने इसलिए का माफ करना मेरे को उच्चारण दांगी वाबा जोड़दार अब दांगी वाबा तक आपने काम मांगा है ये भी मंजूर कर रहे हैं आपने हस्पिटल कहा है वीरपूर का समुदाइक उन्नेन केंद्र का परिक्षन करके इसको भी बनाया जाएगा जोड़दार ताली वजा करके अबिनंद्र करें अपने इस पूरे काय करम का मैं यहां पर आया जब तो बहुत सारी बाते मुझे कही गई उसमें कहा गया कि हमारे भील विलाला जाती के प्रमांट पत्र नहीं बनते हैं ये प्रमांट पत्र में तकलीब आ रही है तकलीब भी दूर की जाएगी कलेक्टर साब ध्यान दगना हमारे बच्चों को परिशानी नहीं आना चाहिए सबके साल्टिफिकेट आपको देना ही है जोड़दार अभी जंदन करो यही से मैं घोश्टना कर रहा हूं लगातार एक के बाद एक आपने कहा कि यहां पर योग के माद्यम से जिले पहसील संभाग सभी छेत्रों का परिशीमन करवा रहे हैं और परिशीमन के माद्यम से पंद्रा 20 गाओं आपने का कौन कौन से गाओं में आबादी मांग रहे हैं जहां जहां गाओं में बसने के लिए आबादी की कमी पड़ेगी कलेक्टर यहां बेटे हैं आप रसास्निक अधिकारी सुन ले हमारे ग्रामें इंजन को परिशानी नहीं आना चाहिए यह जहां जहां मांगे महां हमको देने के प्रयास करने होंगे मैं यहीं से गोश्मा करता हूं इस सारी विवस्ता के लिए विकास के मामले में सरकार हमेशा जनता के सात है गरीबों के सात ए खिसानों के सात है और हमने पहले भी कहा है कि हमारे लिए हमारा गाउन का आखरी से आखरी व्यक्ति बेठावा वो अत्यंत महत्वका है उसके जीवन में कोई परिशानी नहीं आना चाहिए इसलिए मैं पहले भी कई बारा आया हूँ कई सारी घोशना की है लेकिन जो घोशना करते हैं उसको हकीकत में उतारते हैं आने वाले समय में आप याद रखना यहां कोई बिमार पड़े किसी को हास्पिटल पहुचाना पड़े और हास्पिटल छोटा पड़ता है अभी तो व पीरपूर वजेखिपूर के बजाए गॉआलयर भेजना हो आग्रा या भोपाल दिल्ली पहुचाना है हेलीकाप्टर से हम लोग ले जाएंगे हेलीकाप्टर की ववस्था करेंगे एर इंबुलेंस के माद्यम से ये सरकार गरीबों के भला करने वाली सरकार है विवस्था पे होना चाहिए और जब बीमार पढ़ जाए तब तो वो डबल दर्द हो जाता है एसे में अगर हवाईजाज है आसपास में तो प्लेन उत्रेगा और डाक्टर भी बेठा होगा नर्स भी बेठी होगी डाक्टर के साथ नर्स और मरीज को लिटाने की इस्ट्रेचर भी होगी ताकि मरीज को कष्टनी हो अगर उसको सलाइन चड़िये आक्सियन चड़िये एसी के एसी स्थिति में अच्छे से अच्छे हास्पिटल में लिया करके उसका इलाज कराने की ववस्ता हमारी सरकार ने तर्किया या हमारी सरकार के भाव व्यक्ति गरी हो सकता है लेकिन मनुष्ट तो है किसी का भाई है किसी भाई बेहन का भाई है किसी पिता की संतान है ये चिंता अगर हम नहीं करेंगे तो कौन करेंगा और चिंता मत करना ये लगातार इंडस्ट्री का अंकलेव हम करते जा रहा है गवल्यर में भी हमने करी थी, और भी छेत्रों में कर रहा है, लेकिन जिन जिन छेत्रों में लगातार हमने अपनी उद्धो किन्वेश की मिटिंग किये, ये मिटिंगु इसलिए कर रहा है, आने वाले समय में ये बेरोजगार L dichtने हैं, सब को रोजगार दिलाने की जवाबदारी हमारी सरकार की है ये वबस्ता हम कर रहे है और रोजगार दिलाने में भी जो आईटी पढ़ने वाले हैं उनको आईटी में जाएगे जिनको एगरिकल्टर में जाना है अर्था क्रसी के शित्र में जाना है तो क्रसी में वो अपनी प्रगति करें किसीने का मैं दूद दुआरी करता हूं अपने पशुपालन का काम करता हूं हमारी सरकार ने निड़े किया है हमारे जितने भी ग्रामी इंजन है जिनको घर में पशुपालन करने की आदत है उनको अपने पशुपालन करने में प्रोश्चान देंगे दस गाय स ज्यादा जो रखेंगे उन सब को अरुदान दे करके उनका दूद उत्मादन बाने का काम भी हमारी सरकार जारा पड़ाए जाएगा और जैसे यहों पे सोयाबीन पे हम धान पे बोनस देने की बात कर रहे हैं वो के वो ही MSP पे खरीदने के साथ हमने दूद के उपर भी बोन देने की उजना बनाई है कि हमारी सरकार के रहते रहते अगर किसी ने पसपालन किया खेती नहीं है तो उसके जीवन में भला होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए यह सरकार सब को लेके चलने के लिए लेकिन यह सारी बात कब होगी जब हमारे अपने बीच आज आपके बीच के मंत्री मैंने आपके भरोसे मंत्री बनाया है लेकिन जिस पकार से राम निवाज जी की विदान समा में भी छबी है या छेतर में भी छबी है इस इज़त को बना रखने का काम आप सब का है आने वाले चुनाओं में राम निवाज जी को आपको फिर विदान समा में भेजना है बोलो सब तयार है इधर से आवाए सब तयार है तो अपने स्थान पे खड़े हो जाओ दोनों हाथ की मुठी बांदो और हम सब संकल्ब करो इस छेत्र के विकास के लिए हमारे इस लोग की मंत्री सिरी राम निवास रावर जी को एक-एक व्यक्ति कि जब तक अपने अपने मतादीकार का उप्योग करते वे विदान सवा में नहीं बैठेगा तब तक चेन से नहीं बैठेंगे बोलो सब तयार है तो बहुत भारत माता की भारत माता की बहुत भाध बहुत बहुत धन्यवाद माने निया डॉक्टर मौन यादब जी जोर्दार तालियों से माने निया मुख्यमंत्री जी का आप अभिबादन करें मद्यप्रदेश की धरती के लाले सपूत माने मुख्यमंत्री जी अनेक सौगात और आपको वादा भी किया